इस रिपोर्ट में आज हम आपको टीवी की उन पॉपिलर एक्ट्रस के बारे में बताएंगे जो टीवी पर तो काफी फेमस हैं लेकिन रीजनल सिनेमा में भी इन्होंने अपनी आक्टिंग से खुब वावाही बतूरी है इतना ही नहीं रीजनल सिनेमा में इनका रुद्बा किसी बड़े सुपरस्टार से कम नहीं तो आईए मिलते हैं उन टीवी आक्ट्रस से सरगुन ने अपने आक्टिंग करियर की शिरुवात यह तो टीवी इंडस्ट्री से की लेकिन बहुत कम ही लोगों को पता है कि वो पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में भी एक बड़ी स्टार है जिहां साल 2015 में पंजाबी फिल्म अंग्रेज से सरगुन ने पंजाबी फिल आने वाली अविका गौर अब तेलिगू फिल्म इंडस्ट्री में काफी अक्टिव हैं अविका को सबसे पहले साल 2013 में आई तेलिगू फिल्म ओयला जंपला में काम करने का मौका मिला था और फिर इसके बाद वो कई तमिल और कंणड फिल्मों में नज़र आई NTV के शोग गंगा में गंगा सागर चतुरवेदी का रोल कर पॉपुलर हुई आक्ट्रस अदिती शर्मा ने तेलिगू फिल्मों में भी काम किया है इसके अलावा अदिती पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री में भी काफी अक्टिव हैं स्टैपलर्स के सीरियल फिर भी नमाने बत्तमीज दिल में काम कर चुकी हैं साल 2013 में तेलिगू फिल्मों में अपना डेब्यू किया था इसके बाद वो कई कर्नर फिल्मों में भी नज़र आ चुकी है लागी तुछ से लगन और बाली का वदू जैसे सीरियल में काम कर चुकी अक्ट्रस माहिविज ने साल 2004 में मल्यालम हॉरर मूवी आपरेचितन में काम किया है लेकिन आपको बता दें कि इशिता ने तेलिगू फिल्मों में और इसके अलावा करनर्ट फिल्मों में भी काम किया है टीवी शो तुछ संग प्रीत लगाई सजना और सर्वगूंट संपन जैसे शोज में काम कर चुकी पूजा बोस ने साल 2011 में तेलिगू फिल्म वेडू थेड़ा में काम किया है इसके बाद वो कई बंगाली फिल्मों में भी काम कर चुकी है टीवी शो कुछ रंग प्यार के ऐसे भी में काम कर चुकी अक्ट्रस एरिका ने साल 2013 में तमिल फिल्म इंथो एंथो एंथो में काम किया है इसके अलावा उन्होंने कर्णर फिल्मों में भी काम किया है स्टापलस के शो देहलीज में काम कर चुकी अक्ट्रस त्रिधा चौधरी भी बंगाली फिल्मों में काफी अक्टिव है इसके अलावा तेलिगू फिल्मों में भी त्रिधा नजर आ चुकी है